हमारे यहां पुर्शार्थ चार बताए गए हैं धर्म अर्थ काम मुक्ष एक बात और समझ लो कि धर्म शब्द हमारे यहां केवल रिलिज्जन के अर्थ में नहीं है मजभ ऐसे अर्थ में नहीं है धारणात धर्म में त्याहो जो धारण किया जाए और जो धारण करे सु धर्म है याने उन मुल्यों को उन वेल्यूस को धारण किया जाए उन अच्छाईयों को अपने जिवन में धारण किया जाए सत्य को तप को पवित्रता को दया करुणा को देखो यह धर्म के चार चरण है सत्य तप पवित्रता दया ये मुल्य है दिसार वर्चूज वैल्यूज और उन मुल्यों को यदि हम जीवन में धारण करें तो उससे हमारा जीवन भी उन्नत बनता है और हमारे द्वारा औरों का भी भला होता है धर्म जिसको धारण करने से इह लोक में भी तुमारा अव्युदय होता है उन्नती विकास और परलोक में भी तुमारा कल्यान होता है वो है धर्म यतो अव्युदयह निश्रयस सिद्धी सधर्मह कितनी युनिवर्सल डेफिनिशन है ये धर्मत जिससे इह लोक में तुमारा अव्युदय हो आर्थिक रूप से सामाजिक रूप से शैक्षनिक रूप से और अध्यत्मिक रूप से स्वस्तिक देखा है न उसके चार पंग है ये ही स्वस्तिक ल्यान करने वाला आर्थिक रूप से भी तुमारा विकास हो, कल्यान हो, उन्नती हो किसने कहा कि गरीब बने रहो दनवान बनो पैसा कमाओ धर्म परवर कमाओ इसलिए दूसरा पुरशार्थ है अर्थ धर्म अर्थ धन कमाने की किसको इच्छा नहीं होती धनवान बनने की किसको इच्छा नहीं होती और धनवान बनने की इच्छा करना या धन्वान बनना ये कोई बुरी बात है ऐसा कम से कम हमारे शास्त्र नहीं मानते अर्थ की कामना होती है संस्कृत भाषा में यदि देखें तो पुरुशार्थ शब्द का अर्थ गुजराती में हिंदी में तो पुरुशार्थ का मतलब होता है महनत संस्कृत में पुरुशार्थ शब्द का अर्थ किया जाए पुरुशाई ही अर्थ्यते इति याने जीव मात्र जिसकी इच्छा करते हैं कामना करते हैं उसका नाम है पुरुशार्थ देखो भाई कुछ बनने की कामना है बच्चों से पुछो बेटब बड़े होकर आप क्या बनोगे कैता डाक्टर बनुगा सहानिक बनुगा एंजिनियर बनुगा क्रिकेटर बनुगा तो वो केवल इच्छा करने मात्र से बन जाएगा क्या उसके लिए पढ़ना होगा उसके लिए मेहनत करना पड़ेगा उद्यम करना पड़ेगा वही धर्म है तुम कुछ अच्छा बनू और वो बनने के लिए जो तुम करते हूँ वो धर्म है इसलिए पढ़ना धर्म है शरीर को स्वस्थ रखने के लिए व्यायाम करो तो वो धर्म है हमारी बच्चियां बेटियां रसोई सिखती है धर्म है फिर लोग कहेंगे सासुराल में शी इस वेरी गुड कुक इतनी बढ़िया रसोई बनाती है पुरुष भी होते हैं अच्छे कुक बहुत बढ़िया बनाते हैं तो ये जो योग के ताएं हैं कुशल ताएं हैं उसको प्राप्त करने के लिए पुरुशार्थ करना ये धर्म है तो ये किवल मजभ की बात नहीं है आप ऐसा मत समझो कि आप जो कथा वारता सुनते हो वो दिर जाते हो पुजापाट करते हो वही धर्म हुआ नहीं अब जोगिंग के लिए जाते हो सुबह सुबह शरीर को स्वस्थ रखने के लिए ये भी धर्म है हमारे बच्चे पढ़ने के लिए स्कुल कालेज में जाते हैं और पुरा मन लगाकर पढ़ते हैं वो धर्म है मन नहीं पढ़ेंगे तो धर्म का पालन नहीं हुआ परिक्षाएं चोरी करके देंगे और पास करेंगे वो धर्म हुआ प्रोफेसर सहाब शिक्षक महुदै अपने विद्याले में या महाविद्याले में जाकर ठीक से पढ़ाएं कि मेरे बच्चों को सब समझ में आ जाना चीए अच्छा रिजर्ट आना चीए वो उसका धर्म हुआ बैमन से पढ़ाएं पढ़ाएं ही नहीं बाने बाजी करें या तो पढ़ाने के स्थान पर अन्य बातों में ही समय बर्बाद करें वो शिक्षक की और से अधर्म हुआ भीया धर्म अधर्म बहुत सुक्ष्म है धर्मस से तत्वम नहितम गुहायाम इसलिए कहा गया धर्म क्या है वो महापुर्शों के जीवन से उनके चरित्र से समझो धर्म कुछ बनना कुछ बनने की इच्छा कुछ कमाने की इच्छा अर्थ धर्म चाहिए जीवन के लिए जरूरी है लेकिन पहला स्थान है धर्म का धर्म पुर्वक अर्थ कमाओ धर्म बढ़े तो धन बढ़े धन बढ़े तो मन बढ़ जाए धर्मपुर्वक धन जिसका बढ़ता है और और धनवान होता चला जाता है यदि वह धर्मपुर्वक हुआ है तो उसका धन के साथ साथ मन भी बढ़ेगा यानि उदारता आवेगी जीवन में देता रहेगा परमार्थ में खर्च करता रहेगा और मन बढ़े तो महिमा बढ़े स्वाभाविक रुप से फिर उसकी महिमा बढ़ेगी और सब बढ़त बढ़त बढ़ जाए फिर से सुनो धर्म बढ़े तो धन बढ़े धन बढ़े तो मन बढ़ जाए मन बढ़े तो महिमा बढ़े और सब बढ़त बढ़त बढ़ जाए और उल्टा भी है जीवन में यदि धर्म गया धर्म घटे तो धन घटे धन घट मन घट जाए मन घटे फिर महिमा घटे और फिर सब घटत घटत घट जाए इसलिए सबसे पहला जो महत्वपुर्ण है वो क्या है धर्म भागवत कहता है धर्मं भजास्वसततम त्यजलोक धर्मां सेवस्वसाद पुरुशान जही कामत्रिश्णां तो ये मत समझो कि आप मंदिर में बैठे हो पुजापाट कर रहे हो तो बस वो पंद्रा बेस मिनिट आदा गंटा एक गंटा आपने धर्म किया ना धर्मं भजास्वसततम धर्म का आचरण चौविस गंटा करना है घर की क्रेणी अपना काम निष्ठा से प्रेम से करे वो धर्म ही है पती दफ्तर गया है अपना काम धंग से करे पुरी निष्ठा से करे वो धर्म ही है सरकारी करमचारी अपना काम धंग से करे नियम पुर्वक करे नागरिक को किस तरह से मैं उप्योगी बनूँ लोगों की सहायता करूँ और ब्रष्टा चार से मुक्त रहूँ इस तरह से जो देश की सिवा करता है वो सरकारी करमचारी अपने दफ्तर में धर्मा चरण ही कर रहा व्यापारी व्यापार करते समय लाब सवाया जरूर करे लेकिन बेह मानी न करे मिलावट वाला सामान न बेचे तो वो धर्म ही है उसका व्यापार भी धर्म है अपने प्रत्य कर्म को धर्म बनाओ धर्म युक्तव झाल झाल